नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों अब आपके जिवनकाल में आपको एक नई जिन्दगी मिलने वाली है कि दोस्वों आप शबी को बता दें कि याश में बगवान शुर्ण देब और मालक्षमी एक साथ चले आपकी राशी में और आने वाले 5-10 दिनों के अंदर आप शबी के कुंडली पर भगवान शुर्ण देब और मालक्षमी का बहुत ज्यादा परभाव देखने को मिलेंगे जिए दोस्वों आप शुर्ण के जुनकाल में बहुत बड़े-बड़े चमतकार होने वाले हैं भगवान शुर्ण देब के शुर्ण के जुनकाल में कुछ चमतकार होगा तो आपको एक नए जिंदगी मिलजाए गी पर दोसमें अपुछ बातों के वेसेग सुझ ध्यान रखना होगा गर आप इन बातों को ध्यान रख लें तो दोस्वों आने वाले शुर्ण में आप कोई भी गलती नहीं करेंगे क्यों दोस्तों ये बातें जो है आपके जूनकाल से जुड़ी है और हर बार आप जाने जाने में यह गलती करी देते हैं आप चाहते हैं कि यह गलती आप ना करें लेकिन दोस्तों समय कुछ ऐसा होता है प्रस्तिती का कुछ ऐसा निर्मान होता है कि आप जाने जाने में यह जलती कर देते हैं और आपको नुक्षान होता है और बाद में आप परस्ता आते हैं तो दोस्तों कुछ विशेश बातों का ध्यान रखना होगा क्यों की बहुत ही अच्छी सिती बनी है भगवान शुनदेप और मालक्षमी आपके कुंडली पर यश्मी बिरेजमान हो चुके दाए आपको आपको पौके मिलने वाले को सब्सक्राइवार है तक महालक्षमी और बगवान शुर्णीदेप का शुकष्रबाद skape प्राप्त होता रहेれない जै. दोसों तो दोसों आज कई है वीडियो आप शुबी के लिए बहुत तीक लापकारी बिल्कुल ही गहरी तरीके शेग्रह गोचर पर निर्मित है तो दोसों अंत तक देखना आप शुबी का दाई तो होगा ज्या दोसों उसे पहले दोसों जो भी मालक्षमी और भगवान शु मश्रुबाद आप शुबी को प्राप्त होगा ज्या दोसों जोभी वर्ट वीडियो को लाइक करके जय मालक्षमी जय शुन्देव लिग देगा दोसों यकीन मानिए भगवान शुन्देव और मालक्षमी उनके जनकाल से सभी कश्ट दूर कर देंगे ज्या दोसों तो अपने जनकाल में बहुत यदा उतास और हतास हो चुका था जय दोसों उन्हें लगता था कि हमारे जनकाल में हमें बगवान ने कुछ दिया ही नहीं है हम क्यों आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं आगिर हमें भी बगवान कुछ देता ताकि हम अपने वज़े से कुछ ऐसे कर पाते हैं कि लोग हमारा नाम लेता और दोसों यह शवाल हुआ बगवान श्रीकिष्ण से कहने लगे तो दोसों साख्षात बगवान श्रीकिष्ण उनकी भक्ती भाव को देकर परकड़ोकर बोल बीच में कुछ पतर और मिंटी की परते अिधि कोई बाद़ाइं थी कोई बाद्धारें थीया कोई इसी परकार हमारी हमारेज़ितर ज्ञान वालगें है उसे कहीं से लाना नहीं पड़ता उसके जरने भीता चिपे हैं के वल बीच की बाधाएं पत्थर और मिटी अलग कर देनी है खोद कर और फिर ज्ञान के जरने परकट होने शुरू हो जाएंगे ज्या दोस्तों यह बात सुनकर उनके भक्त के मन में बहुत यह प्रश्णता का अनुबव करने लगे ज्या दोस्तों तो दोस्तों भगवान श्री कर्श्णत का यह ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो यह बातों को आप सोच पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें और दोस्तों कमेंट बॉक्स में निकिले लिग दे वीडियो के मदमत में हम आपको कुछ ऐसे विसेश बातें बताने वाले हैं बगवान श्रुदेव और मालक्ष्मी के जिने दोस्तों और आप कर लेंगे जिने अगर आप मात रश्टून लेंगे तो दोस्तों आपके जुनकाल की शारी परिशानियां खत्म हो जाएंगी औ ग्रही योग का निर्मान होने वाले हैं और दोस्तों इनके श्रुदाश ये आप शिवी के जुनकाल में बहुत ये बड़ा चमतकार इन दिनों होने वाले हैं जिया दोस्तों आप शिवी को बता दें कि नीजी या फिर वैशाइक कामों में आ रही रुकाउटें अब दू हो जाएंगी आपको बता दे कि अधिकतर श्रुमे परिवार के शाथ अराम तदर मुनरंजन में वैथित होगा आपसे समाजिश बेहत्रिन होने से घर का मोहल भीया श्रुमे पोजिटिव बना रहेगा बगवान श्रुदीब और मालक्षमी के श्रुदाश ये आर्थिक द वैथित होगा शाथी कुछ महत्मुन विजनायों को किर्यानेत करने के लिए आपके पास उर्जा बनी रहेगी विद्यारतियों को अपनी श्रुदाश समचार मिलने से उनका मन बहुत यदा प्रशन रहेगा और दोस्तों यह में अपनी चमताओं और उर्जाओं का बगवान श्रिण देब का श्रिवाद आप श्रवी के शात है ज्यादोसों दोसों आप श्रुदी को बिता दे कि बगवान श्रुन देब और मालक्षमी के इस राशी में परवेश्ट करने के कारण शोभाग और शोभन नाम के दो शुभ्योग आपके युनकाल में बहुत बड़ा शमतकार करने वाले हैं जो भी नोकरी पेशा समझ जाए हैं जो भी धन्स जीड़ी शमझ आए यश्मी खत्म होने वाले हैं और लाव के नए ने राश्ति आपको मिलने वाले हैं अगर आपने कोई बिजनेस श्टार्ट किया है तो दोस्तों उनमें आपको बहुत आपके लिए यश्मे फाइदेमित पस्ततियां बना रही है मेहनत का पुराख़ल मिलेगा कोई महत्मों सुझना भी आपको मिलने की शम्भावना बन रही है बगवान शिंडेव और मालक्षमी के शिरवाद शी अब आपके जुनकाल की शारी बढ़ाएं खत्म होंगी प्र जाने के लिए जो भी कोशिस कर रही थे दोस्तों उनलों को सुझना मिल सकती है इस्टूडेन को केरिया से जुड़ी शमश्याओं शेयास में रहत मिलेगा जिसे दोस्तों आप शबी बहुत इदर प्रशन होंगे मालक्षमी का शिरवाद और बगवान शिंडेव का शाथ आप शिर्वी की जुनकाल परेशा होगा कि श्वास्त में भी आपको बहुत याच्छा शुदार देखने को मिलेंगे कोई भी लिया गया जरूरी फैसला भुष में फायदे मन शाबित होने वाला है इसके दोस्तों याश्मी बिल्कुल भी कोई गलती ना करें और शमय शम शंडेब के ओम शंचराय मंत्र का जाब करते रहें जैसे दोस्तों मालक्षमी और भगवान शंडेब का यहाँ शबसे महत्पुन मंत्र है तो दोस्तों शुवा शाम दिन रात जब हुष्ट के दिन में शमय निकालकर इन मंत्रों का मात नजाब करने शिए आप शिवी के ज देदा वश्यों होगा जिन दोस्तों माप श्यूवी को बिता दें कि आप जिस काम में हाथ डालेंगे उनमें आपको बगवान शंडेब और मालक्षमी के शिरबार्शे शुफलता की प्राप्ति होगी कि पुराने जगडे के सुल जाने से मानशक्त सामती भी आपको प्रा मालक्षमी और बगवान श्रिण देब के शिरबाश्य आपके कुंडली में बिरजमान होने के कारण आपके ग्रह गोजर भी आपके पक्षमी होने वाले हैं आपको बिता दें कि लावदाई के उजनाई बनेंगी और वक्रियानमित भी होंगी अपने शंपर्क शुत्रों क को और अधिक मजब बनाएं कुल मलाकर खुशी और शंतोस ब्राद दिन वहतित होगा जी अदोसों आपको बताया कि अश्मे महालक्षमी के अश्रिवास से बगवान शुनदेप के शाथ से घर के वरिष अधियों के शने और अश्रिवास से परिवार में शुकद और अनु बहुत ही अच्छा साबित होंगे फालतों बातों पर ध्यान हटा कर अपने कामों पर लगाएं अपने शपने वफिर कल्पनाई श्राकार करने का उत्तम श्रमे होगा कि अधोसों हैशे मोके बार बार नहीं आते जब दो देवी देवता आपके कुंडली पर विराजमान हो किसी रिस्तेदार के यहां धार्मिक उत्सव में जाने का प्रोरेम भी बनेगा कई फर्शा हुआ पेशा मिलने से आर्थिक सती और अधिक बहतर होंगी क्यों दोस्तों मालक्षमी का अश्रुबाद यश्मी आपके जुनकाल पर पर रहे हैं तो दोस्तों धन की आवक भी य यश्मी आपके खत्म होने वाले हैं जिया दोस्तों हम आप शुब बता दे कि भगवान शुनदेव और मालक्षमी का अश्रुबाद आप शुब के जुनकाल पर होगा कि घर के बदलाव शुमदी उजनाई बन रहे हैं तो दोस्तों वह यश्मी शंपन होंगे और उन्हें में आपको बहुत अच्छा लाब मिलेगा इनमें आपको बता दें कि दोस्तों भगवान शुनदेव और मालक्षमी के आपकी राश्रु पर बिरजमान होने के कारण शोच समझकर आपका लिया निरले कोई भईश में नए रास्ते खोलेगा जिया दोस्तों शुर्प घर के अनभी व्यक्तियों की शलाह अवश लें क्योंकि दोस्तों अनभी व्यक्ति हैं वह भगवान के ही शमान हैं उनमें भगवान का ही वास है तो दोस्तों बड़ों का बात आप बिल्कुल ही ना कटें श्रंदान की दरप से कोई शुबर समचार मिलने से गर में उत्ता बरा मह पहुल भी रह शकता है तो लोन लेने की युजना अगर बनाए हैं तो दोस्तों ना करें जिसकारी के लिए आप लोन ले रहे हैं वह लाबदाएक शाब्त होगा यह श्रमई गरश्टितियां आपको यह शंकेत दे रही है कि अपने वित्य युजनाव शंबंदी कारियों पर फ्रेश और तनावमुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई उड़्जा का भी आप शुनसार यह महशुर करने वाले हैं क्योंकि दोस्तों बगवान श्रिणदेव का श्रबात आप शिबी के शाथ रहेगा आपको बिता दे कि दोस्तों यह में बगवान श्रिणदेव क कए चुछ बातों को आपको बहुत ही ज्यादा ध्यान रखें जैसे कि अब परेचित लोगों शे किसी भी तरह का शंपरक नार खें कि दोसरों रहत सेलत आपको धो का दे शक्ते हैं बिन कार्यों आपको गड़बड़ी पैदा कर शकते हैं सादी कहते हैं कि उनके शाथ बहुत ज़्यादा लाब गार इश्याप उसलोंगे शादोस्तों मालक्षमी भगवान शिंदेव के श्रबाद से आने मालक्षमी में आपका जो लव लाइब का जीवन होगा घर पिरवार में शुक और शांती बरा मोहल बना रहेगा प्रंतु विवातर शमन्नों का परभाव आपके घर की शुक्षांती पर भी पढ़शकता है शांती शेबात करें दोस्तों सभीश में श्याओं का हल आपको प्रयाप्त होगा शाती मालक्षमी और बगवान श्रब्देव के श्रबाद से आने वाले श्रबे में भी आपका स्वास्त बहुत ही मजबुत रहेगा कभ पर ध्यान देना है इनसे दोस्तों आपकी मानशिक शांती बढ़ेगी और इनसे आपका माइंड भी फ्रेश होगा तो दोस्तों इन शबी बातों का ध्यान रखें दोस्तों वीडियो के आखरे में बगवान शुंदेव और मालक्षमी के लिए एक बहुत यच्छा ग्यान दोस्तों आप हमेशा मालक्षमी और भगवान शुंदेव चे यह पात कहना कि किन शांचों का में एतबार करूं जो अंत में मेरा शाथ छोड़ जाएंगी किछ धन का में एहंकार करूं जो अंत में मेरे प्रानों को बचा नहीं पाएगी किछ तन पे में एहंकार करूं जो अंत में मेरी आत्मा को बोज भी ना उठा पाएगा भगवान की अदालत में वकालत नहीं होती और यदी सजा हो जाए तो जमानत नहीं होती जैस दोस्तों क्योंकि बगवान शुदेव कर्मों के फल दाता है अगर एक बार शुदा दे जाए तो दोस्तों वह सजा आपको बहुत यदा पसंद आया है दोस्तों पसंद आये तो वीडियो को एक लाइक जरू करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें धन्यवाद